नमस्ते दोस्तों, दीपावली चली गई है लेकिन एक बार फिर से जिहादियों ने इसमें भी खलल डालने से अपने हाथ पैर नहीं रोके हैं। भुवनेश्वर में हमने देखा कि किस प्रकार से आराम से पटाखे जलाने वाले लोगों को मार काट दिया गया। रुड़की में भी इसी प्रकार से पत्थरबाजी की गई, पुलिस के ऊपर भी तलवारों से हमला किया गया। देश के अन्य अन्य कोनों से भी इस तरीके की अप्रिय घटनाएं आ रही हैं। ये लगातार हो रहा है। पिछले दिनों भी हमने देखा कि किस प्रकार से बिना बताए एक हिंदू लड़के को ट्रेन से बाहर फेंक दिया गया, उसके हाथ पैर कट गए। लेकिन हमारे देश का पूरा मीडिया, यहाँ का जितना भी अवार्ड प्राप्त गैंग है, वो सारा का सारा बिल्कुल शांत था, मुंह में फेविकोल जमा करके बैठा हुआ था। यही चीज़ें अगर जब भारतीय जनता पार्टी की सरकार ना होती तब हो रही होती तो यही छाती पीट कर मरने वाली सरकार आज वो भी फेविकोल पी करके, एल्फी पी करके बैठी हुई है। लेकिन ये बातें तो चलती रहेंगी, लेकिन इसके ऊपर तो अध्ययन तो करना बहुत ज़रूरी है, जिससे हमें पता पड़ेगा कि जो जिहाद है नॉन मुस्लिम्स के ख़िलाफ़ ये क्यों है, कैसे है, और ये जो कंटिन्यू काम हो रहा है उसके पीछे आखिरकार कौन सी मानसिकता काम कर रही है। इस्लाम के जो पैगंबर हैं, जिनका नाम है मोहम्मद और PBUH उनके सामने लगाया जाता है, आपकी अपनी अपनी उसको लेकर के डेफिनेशंस हैं। श्री भाई नीचे आकर के उसमें बता भी देंगे कि PBUH की या SAW की जो फुल फॉर्म है वो क्या है। इस्लाम के जो पैगंबर हुए हैं उन्होंने जिहाद यानी कि जो गैर मुसलमानों के ख़िलाफ़ एक युद्ध होता है उसकी सफलता के लिए तीन महत्वपूर्ण रणनीतियाँ निर्धारित की थी। पहले नंबर पर आती है धोखेबाजी, दूसरे नंबर पर आतंक और तीसरे पर है पहले हमले की पहल, यानी कि दूसरे को हमले का कोई मौका देना ही नहीं, सबसे पहले जाकर के आप उसको निपटा दीजिए। यही इस्लाम की नैतिकता भी है। मोहम्मद ने बुखारी हदीस संख्या 1213 के अनुसार लड़ाई का नाम धोखा रखा है। हर मुसलमान के जीवन में यह इस्लामी दर्शन शांति और युद्ध काल दोनों में समान रूप से कायम रहता है। चूँकि कुरानी दर्शन जिहाद है जो काफिरों के विरुद्ध चौतरफा लड़ाई है, इसलिए धोखेबाजी का आचरण उसके जीवन का अभिन्न अंग माना गया है। हमने पिछले दिनों देखा भी था कि किस प्रकार कमलेश जी की हत्या के पीछे भी यही कुरानी दर्शन और सुन्नत काम कर रही थी। स्वयं मोहम्मद, उनका जीवन उसका इस बात का गवाह है। वो कैसे है उसको हम थोड़ा सा समझते हैं। मदीना में आसमा नामक एक कवयित्री थी उस टाइम पर। मोहम्मद ने बस इसलिए उसकी हत्या करवा दी थी दोस्तों कि उसने मोहम्मद के खिलाफ एक छोटी सी तुकबंदी कर दी थी। और वो एक ऐसा टाइम था जब उनके खिलाफ लोग थे, उनका खुद का ख़ानदान भी उसके खिलाफ था। इक्कीस लोगों में से सिर्फ तीन लोग ही थे जो मुसलमान बने थे, बाकी के जो अट्ठारह लोग थे वो मुसलमान नहीं बने थे। ऐसे समय में जहाँ जहाँ आज का मुसलमान जो कहता है कि अभिव्यक्ति की आज़ादी, यानी कि जब बकरीद होती है तो अभिव्यक्ति की आज़ादी हो जाती है, लेकिन जब पटाखे जलाए जाते हैं तो तब तलवारें निकल जाती हैं, बंदूकें निकल जाती हैं।
मदीना में ही 100 साल के वृद्ध यहूदी कवि अबू अफाक थे, उन्होंने भी मोहम्मद के खिलाफ एक कविता बनाई थी, उनकी भी हत्या करवा दी गई थी। एक कवि जिनका नाम काब इब्न अशरफ था, उसकी भी धोखे से इन्हीं कारणों के चलते हत्या करवा दी गई थी, क्योंकि उन्होंने एक छोटी सी कविता लिख दी थी मोहम्मद के खिलाफ। मुसलमान अपना इतिहास नहीं पढ़ते हैं, वो सिर्फ और सिर्फ कमेंट बॉक्स में आकर के गाली देने का काम करते हैं, इसलिए उनको इग्नोर करते हैं और इस्लाम के इतिहास पर थोड़ा सा और तफ्तीश हम कर लेते हैं। फिर अपने अनुयायियों को यहूदियों की खुली छूट का आदेश भी दे देता कि ताकि भविष्य में मेरे खिलाफ कोई आवाज़ ना उठाने पाए। तब इब्न सुनैना नाम के व्यापारी की उसी के टुकड़ों पर पल रहे एक मुसलमान ने हत्या कर दी थी। कवि नाजिर इब्न हरीत को गिरफ्तार कर लिया गया था बस इसलिए क्योंकि उसने मोहम्मद की जो चुनौती थी उसको स्वीकार करते हुए उन्हीं जैसी एक आयत बना करके सुना दी थी। दोस्तों, इसके बारे में हमने आपको पहले ही बताया था कि कुरान में जब एक आयत उतरी मोहम्मद साहब के हिसाब से और उनके जरिए, और उसमें कहा गया था कि अल्लाह ऐसा बोल रहे हैं कि अगर तुम में हिम्मत है और तुम में दम है तो तुम ऐसी ही एक और आयत उतार ले आओ, यानी कि लिख कर ले आओ। तो उस टाइम पर नाजिर इब्न हरीत ने इसी तरीके की आयत लिख दी थी और उसको भी निपटवा दिया गया था, यानी कि चुनौती स्वीकार करने का दम नहीं था। जो भी विचारशील थे और मोहम्मद की किसी भी रूप में स्वस्थ आलोचना भी करते थे, उनकी धोखे से हत्या करवा देना उस टाइम का एक नियम बन गया था। खैबर से मदीना आते हुए 28 यहूदियों की बिना किसी उकसावे के धोखे से, यानी उनको बताया भी नहीं गया कि आओ हमारे साथ ने हमारे साथ में युद्ध करो, सिर्फ उनकी हत्या कर दी गई थी। जैसा कि हम देख भी रहे हैं जिस प्रकार से कमलेश जी की बिना बताए बिना चुनौती दिए सिर्फ धोखे से हत्या की गई। जिस तरीके से ट्रेन में अचानक से उसको उठा करके बाहर फेंक दिया गया और कायर हिंदू उस टाइम पर उनको देखते भी रहे। इसी तरीके से मारे भी जाएंगे, क्योंकि हम जब एक बंदा पीट रहा होता है हम आराम से बैठ करके या खड़े होकर के देख रहे होते हैं, क्योंकि हमने तो जा कर के फिर मज़ार पे पैसे चढ़ाने हैं ताकि उसी से असला बारूद खरीदा जा सके, उसी से केस लड़े जा सके उन लोगों के जो हमारे हिंदू नेताओं को मारेंगे। दोस्तों, इसी तरीके से रुड़की में हुआ, भुवनेश्वर में हुआ और इसी तरीके से आप और हम सबके साथ में होने वाला है, क्योंकि आमने सामने का अगर वो युद्ध लड़ पाते तो वो कन्वर्ट ही क्यों होते। इस रियलिटी को आपने समझना चाहिए कि जब तलवार के सामने किसी का सलवार खुल जाए तो वो आदमी वो ही होगा जो कायर हो सकता है। इसी वजह से वो धोखे से मार सकते हैं और वो धोखा ही सिखाया गया है, जिहाद की पहली नींव है।
उसका धन भी लूट लिया गया और उसकी औरतों को मुसलमानों में बांट दिया गया था सामान की तरह। बानू कुरेजा नामक एक यहूदी कबीले के 800 लोगों को गिरफ्तार करके दिन भर कसाई की तरह उनके टुकड़े किए गए थे, गोश्त की तरह काटा गया था और एक विशाल कब्र में भर करके फिकवा दिया गया था। अब आपने देखा होगा वीडियोज़ आते रहते हैं, जो भी अबू बकर अब बगदादी मरा है, उसके कत्ल करने के आपने तरीके देखे होंगे किस तरीके से होता है, धोखे से मारना, गड्ढों में डाल के मारना, वही सब उस टाइम पर भी होता था। और वो लोग बिल्कुल भी गलत नहीं कहते जो कहते हैं कि जो बगदादी था वो अब के टाइम का एक नया नबी था। इसी तरीके से कैनुका और बानू नाजिर नाम के दो यहूदी कबीलों को सिर्फ इस्लाम ना मानने के कारण उनका सब कुछ लूट करके मदीना से बेदखल कर दिया गया था। जिस तरीके से कहा भी गया है कि अगर जो काफिर हैं, जो मुशरिकीन हैं, वो अगर आपकी बात नहीं मानते हैं तो उनको पूरी तरीके से तबाह कर दो। और उसी के ऊपर हमने बात भी की थी कि किस प्रकार से आयत संख्या 533 में इस बात का खुला आदेश भी दिया गया है। उस आदेश को हम आदेश ना मानते, जिस तरीके से आज के मॉडरेट मुसलमान कहते हैं कि वो इस तरीके की बात नहीं है, अगर उस तरीके के एग्जाम्पल्स पेश ना किए गए होते। लेकिन हम देख रहे हैं कि 1400 साल से लगातार उसी तरीके के एग्जाम्पल्स भी चलते आ रहे हैं, उस पर इंप्लीमेंट भी हो रहा है। तो हम कैसे कह दें आपके कहने से कि भाई 533 इस तरीके की डिटेल नहीं दे रही है। दोस्तों, मोहम्मद के जीवन काल में ही इस्लाम मानने को विवश करने के लिए काफिरों के विरुद्ध 3 या 4 को छोड़कर बयासी, एट्टी टू एक तरफा हमले किए गए हैं जो कि धोखे से किए गए थे। इनमें हत्या हुई, लूट हुई, अपहरण, विध्वंस का नंगा नाच हुआ। बेटे ने इस्लाम ना माने जाने पर अपने पिता की हत्या की। ऐसी भी इस्लामिक कसम खाई गई है, क्योंकि कुरान खुद कहती है कि अल्लाह से, कुरान से और मोहम्मद से प्यारा आपके लिए कुछ भी नहीं है। और इसी तरीके से वो अपने माँ बाप के खिलाफ भी खड़ा करते हैं लोगों को, उनके खिलाफ। काफिर औरतों की छाती से लगे दूध पीते जो बच्चे होते तो उनको झटके से अलग करके उनकी माँ के सीने में खंजर भोंका गया। इस्लामिक इतिहास है। उपयुक्त सूची मात्र ही इस्लामिक आतंक को दिखलाने के लिए अभी तक के लिए पर्याप्त है, क्योंकि इतिहास तो दोस्तों 1400 साल का है, अब कहाँ तक हम इसको गिनवाएंगे। लेकिन ये महत्वपूर्ण वो बिंदु हैं जो इस्लामिक इतिहास में भी दर्ज हैं और आज के न्यूज़पेपर्स में भी दर्ज हैं। स्पष्ट है, कुरान, हदीस और मोहम्मद के जो क्रियाकलाप हैं उनसे शिक्षा ग्रहण कर मुसलमान छल कपट और जिहाद से संपोषित जिहाद का पालन शांति और युद्ध काल दोनों में ही करते हैं। अभी शांति काल है तो वो युद्ध की तैयारी में लगे हुए हैं और बीच-बीच में आप लोगों को पिन चुभा चुभा करके देख रहे हैं कितना उबाल आता है। आप में उबाल नहीं आया, अब उससे बड़ा वाला कांड होना है।
जब संख्या बल कम हो तो यह जिहाद अस्त्रों शस्त्रों से सुसज्जित होना है। अल्लाह ने भी अन्य कई आयतों के अलावा ये भी फरमाया है कि वह काफिरों के दिल में दहशत पैदा करेगा। अब हमने तिवारी जी की जो जघन्य हत्या हुई है उसका मकसद भी तो क्या था? दहशत पैदा करना ही है। आप लोग अपने कामों में लगे हुए हैं इसलिए आपको इन चीज़ों से फ़र्क नहीं पड़ता है, लेकिन मारने के लिए तो एक वार भी काफ़ी था, एक गोली भी काफ़ी थी, लेकिन इतने सारे वार किए जाना, जनेऊधारी शरीर के ऊपर, फिर गले को भी काट देना, ये क्या है? ये पूरी तरीके से एक दहशत फैलाने का काम है, ताकि जो लोग भी एक स्वस्थ समीक्षा की तरफ आगे बढ़ रहे हैं उन लोगों के दिल में भी दहशत फैला दी जाए और वो आराम से अपने आप ही चुप होकर के बैठ जाएं। लेकिन ये धरती, ये सनातन वैदिक धर्म बांझ नहीं है। इस तरीके के पहले भी हमले हुए हैं, इस तरीके से पहले भी जबान बंद करने की नाकाम कोशिश की गई है, लेकिन होने वाली नहीं है, क्योंकि ये सनातन है, ये इटर्नल है, ये था, है और हमेशा रहेगा। हाँ, बीच-बीच में कुछ कायर औलादें पैदा हो जाती हैं, लेकिन उसका मतलब ये नहीं है कि सनातन समाप्त हो जाएगा। तीसरी रणनीति के ऊपर चलते हैं, पहले आक्रमण करना। जब काफिर मुस्लिम योजना से बिल्कुल अनजान हो, असावधान हो, आपकी तरह मस्ती काट रहा हो, है नहीं, शॉपिंग कर रहे हो, फिल्में देख रहे हो, कोई तैयारी नहीं है, कमाई में लगे हुए हों, बच्चियों को, लड़कों को, अपने बच्चों को कॉन्वेंट में पढ़ा रहे हों जहाँ पता लगे कि सनातन नाम की कोई चीज़ नहीं होती है, हिंदुत्व नाम की कोई चीज़ ही नहीं होती है, उस टाइम पर अचानक से हमला कर देना, चाहे वो किसी भी तरीके का जिहाद हो, 15-20 तरीके के जिहाद हैं। ब्रिगेडियर मलिक ने ओहद की लड़ाई की समीक्षा में बताया कि कठिन परिस्थिति में भी मोहम्मद ने, जिसमें वो पराजित हुए, दांत भी टूटे थे, जान बची, पहले हमले की कार्यवाही शत्रु के हाथ नहीं जाने दी। यही रणनीति सभी मुस्लिम दंगों में भी आपने देखी होगी। बाद में इनका विक्टिम कार्ड खेला जाता है, गुजरात हो गया जी, मुंबई हो गया जी, मुजफ्फरनगर हो गया जी, बट स्टार्टिंग कौन करता है, शुरुआत कौन करता है? आज हमें कहा जाता है कि हम इस्लाम की समीक्षा क्यों कर रहे हैं, लेकिन शुरुआत इसकी किसने की थी? उसको, उसके ऊपर मिट्टी ढकने की कोशिश की जाती है। और यही रणनीति सभी मुस्लिम दंगों में हमने देखी है और ये देखी जाती रहेगी। जब गैर मुसलमान बिना किसी संदेह के निश्चिंततापूर्वक अपने कार्य में लगा रहता है, मुसलमान उन पर उसी टाइम पर हमला करके कत्लेआम मचा देता है। कश्मीर में हमने देखा, केरल में हमने देखा, कैराना में हमने देखा।
कमलेश जी की साथ में जो हुआ वो भी यही हुआ है। उनको प्यार से मक्खन लगा करके, आराम से पुचकार के, अगर ये कौम, अगर इसमें हिम्मत थी तो चुनौती देती और आमना सामना करती। लेकिन ये क्या है, ये कहते हैं कि इस्लाम जो है बड़े योद्धा रहे हैं उसमें। अगर तुमने अपने नाम के सामने मोहम्मद लगाया ही है तो, और तुम कहते हो कि वो बड़े योद्धा थे, सामने से जा कर के लड़ते थे, तो लड़ते क्यों नहीं हो? कहाँ चली गई आज वो तुम्हारी अंदर की वीरता? दोस्तों, ऐसे में समझ लेना जरूरी है कि मुसलमान और गैर मुसलमान के बीच का जो संघर्ष है वो लगभग स्थायी कारण जो है उसका वो राजनीतिक और आर्थिक ना होकर के सीधे सीधे धर्म और मजहब की लड़ाई है, धर्म और अधर्म की लड़ाई है। यह भी हमारी एक कोरी भ्रांति और झूठा प्रचार है कि गरीबी और बेरोजगारी के चलते मुसलमान जिहादी और आतंकवादी बन जाता है। कमलेश जी की हत्या के लिए इक्यावन लाख का फतवा कैसे एक गरीब मुसलमान जारी कर सकता है? सोचने वाली बात है। हम्म? ओसामा बिन लादेन से मशहूर पाकिस्तानी पत्रकार रहीमुल्लाह यूसुफ जई, एबीसी के पत्रकार जॉन मिलर और अरबी पत्रिका निदा उल इस्लाम द्वारा किए गए साक्षात्कारों के आधार पर कुछ चुनिंदा सवाल मुस्लिम आतंकवाद बनाम अमेरिका, वाणी प्रकाशन नई दिल्ली नामक पुस्तक में प्रकाशित किए गए हैं। ओसामा से पूछे हुए जितने भी सवाल थे, एक प्रश्न उसमें जब ओसामा से पूछा गया कि आप एक बहुत धनी घराने से संबंध रखते हैं, बावजूद इसके कि आप एक आराम की ज़िंदगी जिए, उसको छोड़कर के आपने युद्ध और कष्टों के बीच में अपने जीवन को गुजार रहे हैं। अमेरिकियों को, को बहुत अटपटा लगता है कि भाई ऐसा कैसा पढ़ा लिखा और ऐसा कैसा अमीर आदमी। पता है आपको उत्तर क्या मिला था? उत्तर था, ये समझना बहुत मुश्किल है, खास तौर पर उनके लिए जो इस्लाम को नहीं समझते हैं। हमारे मजहब का ये विश्वास है कि अल्लाह ने हमें इसलिए बनाया है कि हम उसकी इबादत करें, उसी ने हमें यह मजहब दिया है। अल्लाह का आदेश है कि सर्वोच्चता कायम करने के लिए हम जिहाद करें। पश्चिम में झूठा प्रचार किया जाता है कि गरीबी के कारण लोग जिहादी बन जाते हैं। इसमें बहुत से धनी मानी युवा भी जुड़ चुके हैं। ये ओसामा का पूरा का पूरा बयान था और उस प्रश्न का उत्तर था। कमलेश जी की हत्या के पीछे भी अल्लाह का काफिरों के विरुद्ध यही जिहाद करने का आदेश है। ये आदेश हम सभी काफिरों के खत्म होने तक वैध है, लागू है। सबसे बड़ी बात कि अल्लाह की तरफ से ये एक पाक काम है, ये सभी मुसलमानों पर फ़र्ज़ किया गया है। इसके लिए उनकी कोई कोर्ट कचहरी नहीं बैठेगी कि कौन मार सकता है और कौन नहीं मार सकता है। कोई भी मुसलमान आकर के इसको, इस फ़र्ज़ को अपने अदा कर सकता है। इस प्रकार हम देखते हैं कि कुरान, हदीस और सीरत अन नबी सम्मत इस्लामिक योजनाओं और क्रियाकलापों का जो चित्र उभरता है उसमें हर मुस्लिम कार्यवाही की जड़ में है।
उसका मजहब ही था और वो कयामत तक रहेगा, ऐसी उसकी सोच है। और बाकी जितने भी लोग हैं वो सब के सब वाजिबुल कत्ल हैं। और इस पर मॉडरेट मुसलमान बहुत सारी बातें करेंगे, लेकिन सच्चाई जो थी वो मैंने आपको बता दी है। और समय समय पर हम उसके ऊपर बैठ कर के चर्चाएं भी करते रहते हैं अलग अलग विद्वानों से। लेकिन इतिहास की लंबी कालावधि में मुस्लिम चरित्र को देखकर भी हिंदू बुद्धिजीवियों, हिंदू राजनीतिज्ञों, हिंदू धर्म गुरुओं और हिंदू धर्म व्यवसायियों ने कभी इस्लाम का गहन अध्ययन करने, उसके उद्देश्य, कार्य योजना और उसके कार्यक्रम, उसकी धोखेबाजी, आतंक, अचानक हमला करना, उसको इस्लाम के ही धर्म ग्रंथ जितने भी उसके कल्ट ग्रंथ हैं उससे ही इसकी खूनी इतिहास को समझने और हिंदुओं को समझाने का प्रयास आज तक नहीं किया है। जब ऐसा नहीं किया तो उसके हमलों से बचने का उपाय हम कैसे कर सकते हैं, हिंदू कैसे कर सकता है? इसलिए हिंदू समाज इस्लाम के हाथों सदा कुचला गया है, बिना समुचित प्रतिरोध के अनवरत। आज हिंदू अपने ही देश में, इसको अपना देश इसलिए कहना चाहिए क्योंकि बंटवारे के बाद में सिर्फ और सिर्फ हिंदुओं का देश था, आज अपने अस्तित्व की रक्षा की समस्या से ग्रसित है और तथाकथित हिंदू बुद्धिजीवी सामाजिक अस्तित्व की चिंता से मुक्त जीविकोपार्जन तक ही सीमित हैं। आज एक हत्या हुई है, भविष्य में हमें और भी देखने को मिलेंगी। अगर हिंदू समाज को इस्लाम के उद्देश्यों, शिक्षाओं और कार्यविधियों का ज्ञान होता तो वह विभाजन पूर्व कलकत्ता की सड़कों और गलियों में भेड़ बकरियों की तरह काटा ना गया होता, चील कौवे उनकी खाल को नोच ना रहे होते, अंतिम संस्कार भी उनको नसीब नहीं हुआ, वो स्थिति ना हुई होती। छोटे छोटे बच्चों को दूध छुड़वा करके माओ के सीने में चाकू भोंक दिए गए, छुरे भोंक दिए गए, बच्चों को भाले की नोक पर उठा दिया गया, वो सब कुछ नहीं होता। क्योंकि उस टाइम पर भी एक गंजा गांधी कह रहा था कि अगर वो मारते हैं तो मर जाओ, पर आगे से ना सवाल खड़ा करो और ना ही अपनी प्रतिरक्षा में कुछ करो। वो पहले से बचाव के साधनों और उपायों का प्रयोग कर हमलावरों का विनाश कर पाता, इससे पहले कि हमारे नेतागण ही हमारे ऊपर आकर के बैठ गए। मालदा में मुसलमान क्या करने वाला है, अगर हिंदुओं को ये पहले ही पता होता तो वो हथियार लेकर के पहले से तैयार रहता। देश के विभिन्न हिस्सों में जुम्मे की नमाज के बाद में उपद्रवियों को सबक सिखा पाता। लखनऊ के नाकाम हिंडोला में जुम्मे की नमाज के बाद मुसलमान जो हैं वो तिवारी जी के घर में घुस जाते हैं और हिंदू बेसुध रहता है। अगर पता होता तो शायद उसके लिए कुछ ना कुछ तो तैयारी रखता। हत्यारों को हत्या के पहले या बाद में मौके पर ही वो काट डाल सकता था।
धार्मिक जुलूस निकालते समय हर तरीके से बचाव के लिए तैयार रहता, क्योंकि पथराव भी होता है। मुस्लिम परस्त सरकारों का क्या रवैया होगा? प्रशासनिक अधिकारियों के क्या निर्णय होंगे? मीडिया और सेक्युलर बुद्धिजीवी क्या विश्वमन करेंगे इसके बाद में? इसके लिए हिंदू पहले से पहले तैयार रहता। मुस्लिम नेता और मौलवी कैसी भाषा बोलेंगे? मस्जिदों के माध्यम से मुसलमानों को क्या निर्देश मिलेगा? मुस्लिम गुंडों का जो मजहबी मुजाहिदीन का जो सम्मान है उसको देख के कैसे थाने से छुड़ा लेगा? ट्रकों पर लाठी भाला गंडासा आग लगाने के सामानों को लादकर हिंदू विनाश के लिए उसे स्वयं जगह जगह भेजने की व्यवस्था कैसे करेगा? तब हिंदू को पता होता कि ये लोग कैसे कैसे अत्याचार और दुराचार करते हैं और उनकी क्या प्लानिंग होती है, उनके स्लीपर सेल्स कहाँ तक बिछे हुए हैं। पता होता अगर इनके नेता और इनके धर्मगुरु इनको पहले बताए होते, अगर उनको इस्लाम के बारे में पता होता, लेकिन वो तो भाई भाई की पीपनी बजा रहे थे। हमारे नेताओं को तो चद्दर चढ़ानी थी, हमारे नेताओं को तो भाईचारा दिखाना था। आज भी उनको समझ नहीं आ रहा है कि भाई कौन है और चारा कौन है। इन दुराचारों के लिए मुसलमान मुर्शिदाबाद के हिंदू भुक्त भोगी पर उल्टा ही दोषारोपण भी करने लगे थे। आपको पता होना चाहिए किस प्रकार से कमलेश जी के हत्या के बाद में उन्हीं के ऊपर ही आरोप लगा दिया गया और हिंदुओं के ऊपर ही आरोप लगा दिया गया और हिंदू आराम से बैठा रहा, कुछ नहीं कर पाया, क्योंकि उसको पता ही नहीं है कि क्या होना है और किस तरीके की तैयारियां हो चुकी हैं। आज कठुआ में क्या हो रहा है, मामला पूरी तरीके से उलट चुका है, लेकिन वो दो सेकंड के बाद ही प्लाकार्ड्स लेकर के खड़े हुए थे। लेकिन आज अगर फैसला बदला भी है तो हिंदू के पास में कोई रणनीति नहीं है कि हम इस चीज़ का किस तरीके से समर्थन करें और किस तरीके से उन लोगों का विरोध करें। कोई प्लानिंग है ही नहीं। इस तरीके के जो समाधान हो सकते थे वो नहीं है। अगर समस्या का रूप सामाजिक है तो सामाजिक तौर पर एकजुट होकर समझना और एक होकर अपने बचाव की तैयारी रखना, अपने बचाव के लिए हालात में हालात को भी तैयार करना और हर हालात में तैयार भी रहना और वो काम करना जो गैर कानूनी भी नहीं हो। भूमिका में जो हमने ऊपर बताया है वो बिल्कुल भी बेमतलब नहीं है। मकसद है कि पिछले सौ सालों से भारत में करोड़ों सिख, हिंदू, बौद्धों का जो विभत्स कत्लेआम हो रहा है, इसी इस्लामी फितरत, धोखेबाजी, आतंक, अचानक हमले के कारण ही हो रहा है। इस फितरत को समझ करके पूर्व की तैयारी हो, पलटवार कर हम इस इस्लामी फितरत को बहुत आसानी से पराजित कर सकते थे और कर भी सकते हैं अगर हमारी तैयारी रहे और हमारे जितने भी धर्मगुरु बने बैठे हैं, अगर हम उनकी कनपटी पे जब भी वो इधर उधर की बात करें, कुछ भी अंधविश्वास फैलाने की बात करें, अगर हम उनकी कनपटी पर तभी दो थप्पड़ दें, वो भी ढंग की बात करना शुरू कर देंगे।
उनको कहो कि अगर हम ही नहीं बचेंगे तो तुम्हारी दुकानदारी कहाँ से बचेगी। इसलिए इसलिए यह जरूरी है कि हम लोगों को अपने, कम से कम अपने जो अधिकार हैं उनको हम समझें। अब आप इस बात को समझिए कि हिंदुओं में गद्दार कितने हैं। जिस धवन ने मुसलमानों की ओर से राम जन्मभूमि पर बहस की, जो अखिलेश यादव अंबेडकरवादी, कांग्रेसी और समाजवादी गैर मुसलमान मुसलमानों के पैरोकार बने हुए हैं, वो सब इस्लाम की नज़र में क्या हैं? वो सब के सब काफिर होने के साथ ही साथ वाजिबुल कत्ल हैं। इन सब का भी अंततोगत्वा वही हश्र होना है जो आज के हिंदुओं का हो रहा है और जो उन यहूदियों का हुआ था जो कभी इस्लाम के चरणों में झुक गए थे और जो नहीं भी झुके थे। हश्र हम सब का होना है, लेकिन कम से कम इतिहास के पन्नों में यह दर्ज होगा कि हमने उस एक राक्षसी मजहब का पुरजोर विरोध किया, अपने लोगों को आगाह किया, अपने लोगों को चेताने की पूरी पूरी कोशिश की। संदेश आप लोगों तक है, अब आपकी समझ है कि इसको अपने तक सीमित रखें या फिर इसको लोगों तक पहुंचाएं और लोगों का मार्गदर्शन करें। मेरे संग बोली सत्य सनातन वैदिक धर्म की जय। जय हिंद, वंदे मातरम।